हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त मनु यादव आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम अपनी TVS RAIDER के साथ जो हमारा सिक्स मंथ्स का एक्सपीरियंस रहा है, बाइक को परचेज़ किए हुए लगभग छः महीने हमें हो गए हैं, तो वो एक्सपीरियंस मैं आप लोगों से शेयर करने वाला हूँ, जिसमें हम बाइक की कुछ अच्छाई की बात करेंगे, क्या बाइक में कमी है, राइड एक्सपीरियंस कैसा है, माइलेज वगैरह किस कंडीशन में कितना माइलेज देती है बाइक हमें, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम आपसे बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe जरूर कर लेना और वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों इस बाइक को परचेज़ किए हुए हमें लगभग छः महीने हो चुके हैं। इस बाइक की आपने मेरे चैनल पे पहले भी कुछ वीडियोस देखी होंगी जिसमें मैंने बाइक की फीचर्स वगैरह बता रखे हैं, बाइक का माइलेज टेस्ट भी किया हुआ है। अगर आप लोगों ने वीडियोस नहीं देखी है तो मेरे चैनल को विजिट ज़रूर कर लेना। लगभग आठ हज़ार किलोमीटर हम बाइक को अभी तक फ़िलहाल राइड कर चुके हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, आप ऑडोमीटर देख सकते हो इसका seven thousand six hundred and eighty two, मतलब लगभग आठ हज़ार किलोमीटर हमने बाइक को राइड कर लिया है। तो आठ हज़ार किलोमीटर में हमारा जो बाइक के साथ एक्सपीरियंस रहा है वो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो बाइक का जो मीटर है, बाइक के मीटर में काफ़ी ज़्यादा फीचर्स दिए गए हैं जो शायद इस सेगमेंट में किसी भी बाइक में आप लोगों को इतने फीचर्स देखने को नहीं मिलेंगे। सबसे पहले तो आप ये देख सकते हो बाइक लाइफ टाइम, मतलब अभी तक हमारी बाइक की जो सबसे ज़्यादा टॉप स्पीड रही है वो टॉप स्पीड क्या रही है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। 125 किलोमीटर पर आवर हमारी बाइक की हाईएस्ट अभी तक की जो टॉप स्पीड है वो रही है। उसके अलावा मैं आपको दिखा दूँ एक बार, आप इसमें टाइम वगैरह भी सेट कर सकते हो और यहाँ पे आप एवरेज देख सकते हो, बाइक का रिसेंट जो एवरेज है वो एवरेज देख सकते हो। यहाँ पे आप ओडोमीटर देख सकते हो, यहाँ पे गियर इंडिकेटर भी बाइक में आप लोगों को दिया हुआ है, यहाँ पे आरपीएम मीटर दिया हुआ है, ये साइड स्टैंड का यहाँ पे सिंबल दिया हुआ है और eco mode and power mode का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, आप देख सकते हो। फिलहाल जो हमारी बाइक है वो इको मोड में है तो वहाँ पे इको मोड वाला ऑप्शन ऑन है। अगर हम इसको पावर मोड में कर देते हैं तो यहाँ पे पावर वाला ऑन हो जाता है। यहाँ पे आप फ्यूल इंडिकेटर देख सकते हो। उसके अलावा अगर हम बात करें तो आप ट्रिप ए देख सकते हो, trip A, trip B and range आप बाइक की देख सकते हो, मतलब फिलहाल बाइक में जो पेट्रोल है उसमें लगभग हमारी बाइक कितना चलने वाली है। तो काफ़ी सारे फीचर्स बाइक में दिए गए हैं। एंड इसके अलावा एक चीज़ और है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। रिसेंट जब हमने बाइक चलाई है रिसेंटली, मतलब 40-50 किलोमीटर जितनी भी हमने बाइक राइड की है तो उसकी एवरेज स्पीड क्या है, तो ये सब काफ़ी ज़्यादा फीचर्स बाइक में यहाँ पे मीटर में दिए गए हैं तो शायद इस सेगमेंट में किसी भी बाइक में नहीं देखने को मिलते आपको। एक्चुअल में जो ये बाइक है 125 सीसी सेगमेंट की जो बाइक्स है उनमें काफ़ी अच्छा ऑप्शन ये आप लोगों के लिए प्रोवाइड करता है TVS, TVS Raider 125 काफ़ी अच्छा ऑप्शन है ये इस सेगमेंट का, क्योंकि ये बाइक आप लोगों को लुक भी काफ़ी अच्छा देती है। कुछ यंगस्टर्स के लिए अगर उनको 125 सीसी कम्यूटर बाइक चाहिए हो जिसको वो डेली पर्पज़ के लिए यूज़ कर सके तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन उनके लिए बाइक, ये बाइक बन के आती है। क्योंकि ये एक ऐसी बाइक है, मतलब लाइट वेट बाइक है एंड आप इसको बहुत इजीली मूवमेंट कर सकते हो, बहुत इजीली इधर उधर मूव कर सकते हो और आपको सिटी राइड में भी काफ़ी अच्छा माइलेज ये बाइक आप लोगों को देती है। तो हमारी PERSONAL EXPERIENCE की बात करें तो अभी तक फ़िलहाल हमें बाइक में लगभग छः महीने हो गए हैं, आठ हज़ार किलोमीटर बाइक को चला लिया है। फ़िलहाल तक हमें कुछ खास प्रॉब्लम नहीं आई है बाइक में।
कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आती रहती है जो लगभग सभी बाइक्स में आती हैं, लेकिन एक चीज़ मैंने आपको पहले ही बताई थी, अगर आप लोग नए हो तो मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता दूँ, जो इसका गियर लीवर है ये थोड़ा सा अगर सॉफ्ट होता, मतलब TVS इसके ऊपर थोड़ा सा गियर लीवर पे और ध्यान दे। वो सिर्फ TVS RAIDER की बात नहीं है, TVS Apache वगैरह में भी काफ़ी बाइक्स में आती है ये प्रॉब्लम कि जो बाइक का जो गियर लीवर है, गियर लीवर थोड़ा सा बाइक में सॉफ्ट देना चाहिए था। उसके अलावा बाइक में कुछ खास प्रॉब्लम्स नहीं है, बाइक में काफ़ी अच्छे फीचर्स दिए गए हैं। बाइक की जो बिल्ड क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी भी बाइक की काफ़ी अच्छी मतलब दी गई है। जो बाइक का लुक है, आप एक बार बाइक का लुक देख सकते हो। रेड कलर बाइक हमने परचेज़ की हुई है, तो आप बाइक का लुक देख सकते हो, काफ़ी अच्छा लुक है बाइक का, ये आप अच्छे से लुक देख सकते हो। एंड जो बाइक का सीटिंग कंफर्ट है, सीटिंग कंफर्ट पिलियन के लिए भी, राइडर के लिए भी काफ़ी अच्छा है। काफ़ी अच्छा कंफर्ट ये बाइक आप लोगों को देती है। मतलब अगर आप पिलियन के साथ, मोस्टली पिलियन के साथ अगर आप राइड करते हो या फिर कुछ छोटी मोटी लॉन्ग राइड्स भी बाइक के साथ पॉसिबल है, 100-200 किलोमीटर लॉन्ग राइड भी आप बाइक के साथ कर सकते हो। ऐसी कुछ खास प्रॉब्लम नहीं आएगी कि भाई 125 सीसी सेगमेंट बाइक है तो आप इसके साथ लॉन्ग राइड नहीं कर पाओगे, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। आप पिलियन के साथ भी आराम से इस बाइक के साथ राइड कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि मैंने खुद ने पर्सनली लॉन्ग राइड की है बाइक के साथ, जिसकी वीडियोस मैंने पहले ही चैनल पे डाली हुई है। अगर आपने नहीं देखी है तो आप जाके एक बार उसको देख सकते हो। तो दोस्तों जो हमारा छः महीने का बाइक के साथ एक्सपीरियंस रहा है वो काफ़ी अच्छा रहा है। हमने बाइक को खूब राइड किया है, हमने इससे लॉन्ग राइड भी की है, सिटी में भी मोस्टली अब तो हम इसको सिटी में ही राइड करते हैं। तो बाइक में हमें किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। बाइक की बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, बाइक का सीटिंग पोस्चर भी काफ़ी अच्छा है, जो मोस्टली कुछ यंगस्टर्स के लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। कुछ एज्ड पर्सन अगर हो जाते हैं, जैसे 35 प्लस जो लोग हो जाते हैं, वो शायद ऐसी बाइक को प्रेफर नहीं करते हैं, तो उनके लिए भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है मार्केट में और भी। लेकिन अगर आप लोगों को TVS RAIDER भी लेनी है तो आप डेफिनेटली इस बाइक को परचेज़ कर सकते हो। आप डेली पर्पज़ के लिए अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली इस बाइक को परचेज़ कर सकते हो। इस बाइक से आपको कोई भी निराशा नहीं होने वाली है। तो दोस्तों आप लोगों में से किस किस के पास है TVS RAIDER और कौन कौन इसको खरीदने का प्लान कर रहा है, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। जिसके पास है वो अपना PERSONAL EXPERIENCE कमेंट कर दीजिएगा कि आप लोगों का बाइक के साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा है। चैनल पे जो भी भाई नए हैं चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को like करना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care.